नमस्कार दोस्तों मैं हूं मनुश मरुपता आप देखने में चनल को इसका नाम है टेक्निकल मनुजी और आज की वीडियो बने वाली है वह है होट स्टार में लॉग इन कैसे करें क्योंकि आपको सपी को पता है कि WTC स्टार्ट हो चुका है तो उसी को देखने के लिए अगर होट साइब होते ही पहले लौग इन के लिए लौग इन या साइण अप के लिए लाग आप यहां पर कर सकते हैं मुबवाइल नमबड से आप जिस नंबर पर आपने वह ले रखा है सब्सक्रिशन उसी नंबर से लॉग इन कीजिए ठीक है और अगर बास आपका दो तीन नंबर है और दोनों तीनों पर आपर आते हैं रिचार्ज करने वाले कि आपको होट सैका सब्सक्रिशन मिलेगा 499 वाला या फिर तीन वहनें का वगरा वगरा तो आप उसी नंबर को यूश लिया है तो अब फीड कर दिया है आप तो हम अपको लॉग इंब तो टीपी डालते ही लॉग-ईन हो चुका है और आपको चेक करना है कि आपको सब्सक्रूइशन है के नहीं है तो कैसे करेंगे स्कूर्ल करें ओपर की साइट है साइड में माई स्पेस फेस जाएंगे करेंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि हाँ आपको यहां पर लिखे रहा है प्रोफाइल में यू आपको केट्स प्रोफाइल चाहिए यू पर क्लिक कर देंगे यह यू पर आगे ठीक है और उपर आपको दिखाई देगा जिस नंबर से आपका एक्टिवेट है कौन स कंपनी का वोड़ाफन का है अपग्रेड करना है तो अपग्रेड कर सकते हैं अगर मैं अपग्रेड क्लिक करता हूं तो मुझे कुछ दिखाई देंगे ऑफर वगएरा तो कितना रुपे चार्ज होगा क्योंकि मैंने बहुत तल लिया था तो अब उसकी प्राइस भी तो यह प्लान है यह प्लान है 499 का लेकिन अपग्रेड करना मुझे इसमें तो अभी 530 रुपे देने पड़ेंगे पहले अगर स्टार्टिंग में करता तो पैसे थोड़ी से कम होते ठीक है लेकिन अब यह काफी समय तक यूज कर लिया तो उसमें अब ज्यादा बैलेंस पे करना पड़ेगा क्योंकि यहां देखो औरिजिनल प्राइज यह है मेरे प्लान में एक्जिस्टिंग बैलेंस के तरह दिखाए तरह 316 तो बैलेंस अमांट जो बचेगी वह में पे करना पड़ेगा 513 रुपए ठीक है तो फिलाल मैं मोगाइल पर देखता हूं इसमें अप्ग्रेट करना है अगर मुझे अप्ग्रेट करना है अगर इसी में वीडियो में पता देता हूं तो मैं इस वाले प्लान पर क्लिक करूंगा और क्लिक करने के बाद मेरे पास पेमेंट के लिए एक यूर कोड है से स्कैन करूंगा स्कैन करके पेमेंट कर सकता हूं पास सुपर अगर प्लान जाएगा तो फिर वही चेकर है ना आपकी पेमेंट मैं यूज़ करूँ उससे फाइदा नहीं तो चार मेंट का टाइम दे रखा यह QR कोड इसी चार मेंट के लिए लेट है फिर नहीं होगा ठीक है तो आप ट्राइब ना कीजिए आप अपने टीव देखने के लिए बाए बाए